हेलो एवरीवन, एक्स्ट्रा Knowledge में आपका स्वागत है। तो आज हम आपके लिए जो प्रैक्टिस सेट लाए हैं वो GIC प्रवक्ता पाठ्यक्रम के अनुसार समाजशास्त्र में आप देखिएगा यूनिट नाइन जो कि सामाजिक अनुसंधान एवं सांख्यिकी दिया हुआ है, उसमें हम पार्ट वन अपलोड कर चुके हैं। आज ये पार्ट टू है, ठीक है। इस तरह से करके पार्ट में हम आपको सामाजिक अनुसंधान एवं सांख्यिकी के जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चंस बताएंगे और इससे आपका पूरा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो जिन्होंने पार्ट वन नहीं देखा है वो पार्ट वन देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बिजी शेड्यूल की वजह से हम आपको वीडियो प्रोवाइड नहीं कर सके, लेकिन कोशिश करेंगे कि अब जो आगे यूजीसी नेट जिन भी स्टूडेंट ने डाला होगा उनके लिए हम अच्छे से उनकी प्रिपरेशन करा सकें। तो आप सभी लोग अपना साथ बना के रखिए और आइए बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। वैज्ञानिक अवलोकन का अर्थ वस्तुओं को देखना है। ऑप्शन ए उद्देश्यों के साथ, ऑप्शन बी अनेक उद्देश्यों के साथ, ऑप्शन सी बिना उद्देश्यों के, या ऑप्शन डी महत्वपूर्ण बातचीत के लिए। तो यहाँ पे बात करी जा रही है कि वैज्ञानिक अवलोकन का क्या अर्थ होता है, किस वस्तुओं को देखना। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन ए, उद्देश्यों के साथ किसी भी वस्तु को देखना क्या कहलाता है, वैज्ञानिक अवलोकन कहलाता है। तो देखिए इसको समझ लीजिए, वैज्ञानिक अवलोकन का मतलब होता है कि जब हम किसी भी सामाजिक घटनाओं का अवलोकन किसी निश्चित उद्देश्य के लिए करते हैं तो वो क्या होगा, वो होगा वैज्ञानिक अवलोकन। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साक्षात्कार के दौरान साक्षात्कार निर्देशिका किसके द्वारा उपयोग में ली जाती है? ऑप्शन ए साक्षात्कारदाता, ऑप्शन बी साक्षात्कारकर्ता, ऑप्शन सी विभिन्न लोगों के द्वारा, या ऑप्शन डी दोनों ए और बी। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी, साक्षात्कारकर्ता के द्वारा साक्षात्कार निर्देशिका का प्रयोग किया जाता है। अब साक्षात्कार निर्देशिका क्या होती है, ये वो चीज़ होती है, देखिए पहले साक्षात्कार क्या होता है, साक्षात्कार वो होगा कि जब हम किसी विशेष उद्देश्यों के लिए एक औपचारिक वार्तालाप करते हैं तो उसे क्या बोलेंगे, उसे साक्षात्कार बोलेंगे। और साक्षात्कार में साक्षात्कार निर्देशिका का प्रयोग किया जाता है, जिसमें आ, वो प्रश्नों की एक सूची होती है कि जो जो प्रश्न साक्षात्कार में पूछने हैं वो उसको साक्षात्कार निर्देशिका बोला जाता है। और इसका प्रयोग उपयोग में कौन लाता है, तो साक्षात्कारकर्ता इसको उपयोग में लाता है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वह पद्धति जिसमें प्रश्नों का उत्तर स्वयं उत्तरदाताओं द्वारा लिखा जाता है कहलाती है। ऑप्शन ए साक्षात्कार, ऑप्शन बी प्रश्नावली, ऑप्शन सी अनुसूची, या ऑप्शन डी व्यक्तित्व अध्ययन। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी प्रश्नावली। ठीक है, तो वह पद्धति जिसमें प्रश्नों का उत्तर स्वयं उत्तरदाता द्वारा लिखा जाता है वो क्या कहलाती है, वो प्रश्नावली कहलाती है। क्यों? क्योंकि प्रश्नावली जो होती है वो जो उत्तरदाता जिसे हमें प्रश्नों के उत्तर चाहिए होते हैं उसे डाक के द्वारा भेज दिया जाता है और वो उसे पढ़ करके और उसे उसे फिल करके पूरा उत्तरों को और फिर हमें लौटा देता है। तो ये होता है प्रश्नावली में। और प्रश्नावली में जो उत्तरदाता होता है उसका साक्षर होना बहुत ज़रूरी होता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया है।
आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सामाजिक इकाई के संपूर्ण अध्ययन हेतु कौन सी पद्धति का प्रयोग किया जा सकता है? ऑप्शन ए प्रश्नावली, ऑप्शन बी व्यक्तित्व अध्ययन, ऑप्शन सी अवलोकन या ऑप्शन डी अनुसूची। I hope इसका आंसर सभी को पता होगा। यहाँ पे आंसर है ऑप्शन बी व्यक्तित्व अध्ययन। जब एक समाज, समाज की किसी इकाई का संपूर्ण अध्ययन करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसे व्यक्तित्व अध्ययन या केस स्टडी बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसमें जब समाज की किसी एक इकाई का संपूर्ण अध्ययन, जैसे कि समाज के अंदर परिवार आता है, परिवार की किसी एक इकाई का संपूर्ण अध्ययन किया जा रहा होगा तो वो क्या कहलाएगा? केस स्टडी या व्यक्तित्व अध्ययन कहलाएगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और फ्रेंड्स, आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें हम PDF, अ, भी प्रोवाइड कराते हैं। उसके निम्नलिखित अनुसंधान चरणों का सही क्रम बताइए। ऑप्शन ए अनुसंधान अभिकल्प, तथ्य संकलन, तथ्य संसाधन, तथ्य विश्लेषण और निर्वचन। ऑप्शन बी अनुसंधान अभिकल्प, तथ्य संसाधन, तथ्य संकलन, तथ्य विश्लेषण और निर्वाचन। ऑप्शन सी अनुसंधान अभिकल्प, तथ्य विश्लेषण, तथ्य संकलन, तथ्य संसाधन और निर्वचन। या ऑप्शन डी तथ्य संकलन, तथ्य संसाधन, तथ्य विश्लेषण, अनुसंधान अभिकल्प और निर्वचन। तो बताइए ये कौन सा चरण है जो कि अनुसंधान का सही क्रम है कि सबसे पहले क्या चीज़ किया जाए तो उसके बाद इस तरह से अनुसंधान एक चरणों में होता है, एक क्रम में होता है, तो उसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे जिन भी स्टूडेंट ने गेस किया ऑप्शन ए उनका सही है। ठीक है, तो सबसे पहले अनुसंधान अभिकल्प का प्रयोग किया जाएगा, फिर तथ्यों का संकलन किया जाएगा, तथ्यों का संसाधन किया जाएगा, उनका विश्लेषण किया जाएगा, फिर उनका निर्वचन किया जाएगा। तो ये जो क्रम है ये अनुसंधान का सही क्रम है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और फ्रेंड्स, आप लोगों को आज हम ज़्यादा बता नहीं रहे हैं क्योंकि टाइम बहुत कम बचा हुआ है, तो आप लोगों ने I hope बहुत अच्छे से तैयारी कर ही ली होगी ना, गेस कर सकते हैं कि कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं। ठीक है, और जो क्वेश्चन नहीं पता होगा वो आपको पता चल जाएगा। तो बस जल्दी जल्दी से मैं आपको करवा रही हूँ क्योंकि अब टाइम इतना नहीं है कि मैं आपको हर चीज़ों को समझाऊँ, उससे वीडियो भी लंबा होगा और आपका भी काफ़ी कुछ प्रोवाइड नहीं हो पाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन, इसलिए हम आपको केवल केवल क्वेश्चन और उसके आंसर बताने की प्रयास कर रहे हैं। एक शून्य प्रकल्पना होती है। ऑप्शन ए अंतर नहीं की प्रकल्पना, ऑप्शन बी कुछ अंतर है की प्रकल्पना, ऑप्शन सी सर्वाधिक अंतर है की प्रकल्पना या ऑप्शन डी औसत अंतर है की प्रकल्पना। तो बताइए शून्य प्रकल्पना क्या होती है? तो जिन भी फ्रेंड्स ने ऑप्शन ए चूज़ किया है वो सही है, अंतर नहीं है कि परिकल्पना को क्या बोलते हैं, शून्य परिकल्पना बोलते हैं। ठीक है, तो जो शून्य परिकल्पना होती है इसमें दो चरों के बीच जब संबंध जो होते हैं वो शून्य या निराकरणीय होते हैं तो उसे क्या कहेंगे, वो शून्य परिकल्पना कहलाएगी। तो जब अंतर नहीं है कि परिकल्पना मतलब शून्य परिकल्पना कहलाती है।
आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। परिवर्तियों के बीच संबंधों की जांच करने वाले कथन को जाना जाता है। ऑप्शन ए अनुसंधान प्रश्न, ऑप्शन बी प्रकल्पना, ऑप्शन सी अध्ययन के उद्देश्य या ऑप्शन डी अध्ययन की समस्या। तो परिवर्तियों के बीच संबंधों की जांच करने वाले कथन को क्या बोला जाता है, इसमें यह पूछा गया है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी प्रकल्पना। ठीक है, तो प्रकल्पना को ही परिवर्तनों के बीच संबंधों की जांच करने के कथन के रूप में जाना जाता है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उस काल्पनिक प्रस्तावना को क्या कहा जाता है जिसकी अनुसंधानकर्ता द्वारा जांच करना अभी शेष है? ऑप्शन ए उपकल्पना, ऑप्शन बी सिद्धांत, ऑप्शन सी अनुसंधान या ऑप्शन डी संप्रत्य। तो क्या कहा जाता है उस काल्पनिक प्रस्तावना को? I hope इसका आंसर तो आप सबने गेस कर लिया होगा। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन ए उपकल्पना। अभी हम आपको प्रकल्पना से तीन, एक शून्य प्रकल्पना करा चुके हैं, एक प्रकल्पना क्या होता है परिवर्तियों के संबंधों के बीच में, और एक ये तीसरा जो कि उपकल्पना मतलब प्रकल्पना। ठीक है, तो ये भी आ, काल्पनिक प्रस्तावना होती है जो अनुसंधानकर्ता द्वारा जांच करना अभी शेष बाकी है। तो अनुसंधानकर्ता पहले किसी प्रकल्पना को बनाता है, उसके आधार पर अनुसंधान का स्टार्ट करता है, उसकी जांच करता है। अगर उसका उस चीज़ों को सही निकल जाता है निष्कर्ष तो आगे वो मतलब उस उपकल्पना को सही मानता है। तो मतलब अभी जांच करना बाकी है। देखिए यहाँ पे ये दिया भी है, अनुसंधान करता है जांच करना अभी शेष बाकी है, तो उपकल्पना में। ठीक है, आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रयोगात्मक शोध क्या है? ऑप्शन ए एक स्वतंत्र चर का कुशलतापूर्वक प्रयोग करना, ऑप्शन बी स्वतंत्र चरों को छोड़कर अन्य सभी चरों को स्थिर रखना, ऑप्शन सी अस्वतंत्र चर पर स्वतंत्र चरों के जोड़ तोड़ के प्रभाव का अवलोकन करना, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे पूछा गया है प्रयोगात्मक शोध क्या होता है, तो आप पॉज करके पढ़ लीजिए फिर आंसर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे जो आंसर रहेगा, जिन भी स्टूडेंट ने ऑप्शन सी चूज किया है वो सही है, ऑप्शन सी सही रहेगा प्रयोगात्मक शोध। ठीक है, इसमें क्या होता है, अस्वतंत्र चर पर स्वतंत्र चरों के जोड़ तोड़ के प्रभाव का अवलोकन करना प्रयोगात्मक शोध कहा जाता है। और एक तरह से प्रयोगात्मक शोध उस शोध को कहा जाता है जिसमें कुछ चरों पर नियंत्रित किया जाता है। मतलब इसमें क्या होते हैं, चर जो होते हैं वो नियंत्रित रूप में रह करके अपने प्रभाव को दर्शाते हैं। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मौखिक इतिहास पद्धति का प्रयोग मुख्यतः किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए पुरातत्वविद, ऑप्शन बी अधीनस्थ इतिहासकार, ऑप्शन सी सामाजिक कार्यकर्ता या ऑप्शन डी अर्थशास्त्री। तो देखिए यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन बी इतिहासकार। ठीक है, तो अब तो अधीनस्थ इतिहासकार जो होते थे इनके द्वारा किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? मौखिक इतिहास पद्धति का प्रयोग किया जाता है।
आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केस अध्ययन पद्धति को कहा जाता है। ऑप्शन ए जैविकीय सूक्ष्मदर्शी, ऑप्शन बी सामाजिक सूक्ष्मदर्शी, ऑप्शन सी प्रक्रियात्मक सूक्ष्मदर्शी, ऑप्शन डी ऐतिहासिक सूक्ष्मदर्शी। अभी आपको हमने केस स्टडी जिसे व्यक्तित्व अध्ययन पद्धति भी बोला जाता है मैंने समझाया था। तो देखिए यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी सामाजिक सूक्ष्मदर्शी। तो केस अध्ययन पद्धति मतलब इसके अंतर्गत सामाजिक सूक्ष्मदर्शी इसे कहा जाएगा और इसकी सहायता से कोई भी समाज की इकाई जैसे व्यक्ति हो गया, समूह हो गया, समुदाय हो गया, संस्था हो गया, इन सभी का अति सूक्ष्म अध्ययन करना केस स्टडी कहलाता है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सामाजिक अनुसंधान का पहला चरण क्या है? ऑप्शन ए उपकल्पना का निर्माण, ऑप्शन बी समस्या का निर्माण या निर्धारण, ऑप्शन सी प्रश्नावली का निर्माण या ऑप्शन डी शोध अभिकल्प का निर्माण। तो देखिए सामाजिक अनुसंधान का पहला चरण क्या होगा? किसी भी उपकल्पना का निर्माण करना। तो उस हिसाब से ऑप्शन ए सही है। सबसे पहले क्या किया जाता है? उपकल्पना का निर्माण किया जाता है। कोई भी अनुमान या सहज ज्ञान जो हमने पहले कभी देखा होता है उसके आधार पर सामाजिक अनुसंधान स्टार्ट किया जाता है। तो सबसे पहला चरण क्या होगा? उपकल्पना का निर्माण करना होगा। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गुणात्मक, देखिए गुणात्मक लिखा होगा, ठीक है, गुणात्मक आंकड़े होते हैं। ऑप्शन ए शाब्दिक एवं अवलोकित, ऑप्शन बी सांकेतिक, ऑप्शन सी सांख्यिकी विश्लेषित या ऑप्शन डी सरणीकृत। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन ए शाब्दिक व अवलोकित। गुणात्मक आंकड़े जो होते हैं वो शाब्दिक होंगे और अवलोकित मतलब देखे गए प्रत्यक्ष रूप से हम जिसे अवलोकन के द्वारा उपयोग में लाते हैं वो आंकड़े गुणात्मक आंकड़े कहलाएंगे, या फिर शाब्दिक मतलब शब्दों के द्वारा जिन्हें हमने लिखा होगा, वहीं मात्रात्मक या परिमाणात्मक जो आंकड़े होते हैं वो संख्या के रूप में होते हैं। ठीक है, गुणात्मक मतलब शाब्दिक व अवलोकित और परिमाणात्मक वो सांख्यिकी विश्लेषण के आधार पर जाना जा सकता है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कार्ल पियर्सन सांख्यिकी में किस योगदान के लिए जाना जाता है? ऑप्शन ए सहसंबंध गुणांक के लिए, ऑप्शन बी रिग्रेशन विधि के लिए, ऑप्शन सी माध्य गणना के लिए या option D chi square test के लिए। तो यहाँ पे बात हो रही है कार्ल पियर्सन को किस रूप में जाना जाता है, किसके योगदान के लिए? तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन ए सहसंबंध गुणांक के लिए किसे जाना जाता है? कार्ल पियर्सन को जाना जाता है। ठीक है, सहसंबंध गुणांक जिसमें माइनस वन और प्लस वन के बीच का गुणांक को मान मान को माना जाता है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये किसने बात किया है? कार्ल पियर्सन ने बात किया है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इनमें से कौन एक आंकड़ा संकलन की विधि के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है? ऑप्शन ए जनगणना, ऑप्शन बी व्यक्तित्व अध्ययन, ऑप्शन सी अवलोकन या ऑप्शन डी इन्वेंट्री अभिलेख प्रबंधन। यहाँ पे बात की जा रही है आंकड़ा संकलन विधि के लिए किसे नहीं जाना जाता है।
तो देखिए आंकड़ा संकलन विधि के लिए ऑप्शन डी इन्वेंट्री अभिलेख प्रबंधन इसे नहीं जाना जाता, जबकि आंकड़े संकलन के जनगणना का भी प्रयोग किया जाता है, व्यक्तिगत अध्ययन का भी प्रयोग किया जाता है और अवलोकन का भी प्रयोग किया जाता है। इन तीनों के द्वारा हम आंकड़ों का संकलन कर सकते हैं, जबकि इन्वेंट्री अभिलेख प्रबंधन के द्वारा इन आंकड़े संकलित नहीं किए जाते हैं। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन Kendriya pravarti का माप नहीं है? ऑप्शन ए माध्य, ऑप्शन बी माध्यिका या ऑप्शन सी bahulak या ऑप्शन डी टी टेस्ट। तो देखिए यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन डी टी टेस्ट जो है ये Kendriya pravarti का माप नहीं है, जबकि Kendriya pravarti के माप तीन है, एक माध्य है, एक bahulak है और एक माध्यिका है। ठीक है, टी टेस्ट क्या होता है? टी टेस्ट जो है एक प्रकार का अनुमानात्मक आंकड़े होते हैं, अनुमान वाले आंकड़े जो होते हैं वो टी टेस्ट कहलाते हैं। वहीं Kendriya pravarti माध्यिका, bahulak और माध्य होगा। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यह क्या है? इस प्रकार का प्रश्न किस प्रकार के अनुसंधान प्रारूप में किया जाता है? ऑप्शन ए प्रयोगात्मक, ऑप्शन बी वर्णनात्मक, ऑप्शन सी अन्वेषणात्मक या ऑप्शन डी निदानात्मक। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी वर्णनात्मक। ठीक है, यह क्या है का वर्णन कहाँ किया जाता है? वर्णनात्मक अनुसंधान में किया जाता है। बस याद रखिए कि वर्णनात्मक अनुसंधान क्या होता है कि यह क्या है का वर्णन वर्णनात्मक अनुसंधान में किया जाता है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सहसंबंध गुणांक का मूल्य हमेशा किन के बीच में होता है? ऑप्शन ए प्लस टू और minus two, option B one और nine, option C minus one और प्लस वन या ऑप्शन डी वन और टेन। तो अभी हमने आपको कार्ल पियर्सन वाला जब अभी क्वेश्चन आया था तो मैंने आपको समझाया भी था इसका ही आंसर। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन सी माइनस वन और प्लस वन के बीच में सहसंबंध गुणांक हमेशा मापा जाता है। ठीक है, तो सहसंबंध गुणांक का जो मूल्य रहेगा वो माइनस वन और प्लस वन के बीच में ही रहता है। और इसे किसने दिया था? कार्ल पियर्सन ने इसे समझाया है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जिस प्रकार के निदर्शन में प्रत्येक इकाई को चयन होने का बराबर अवसर होता है उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए उद्देश्यपरक निदर्शन, ऑप्शन बी यादृच्छिक निदर्शन, ऑप्शन सी जनगणना या ऑप्शन डी संस्तरित निदर्शन। तो इसमें बात किया जा रहा है कि कौन सा ऐसा निदर्शन है जिसमें प्रत्येक इकाई के चयन के चयन की बराबर का अवसर होता है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी यादृच्छिक निदर्शन, जिसे रैंडम भी बोलते हैं। ये जो सैंपलिंग होगा इसमें क्या होता है, इसमें सभी इकाइयों के चुने जाने के बराबर अवसर होता है। और इसका अगर सबसे सबसे उदाहरण होगा तो कौन सा उदाहरण होगा? लॉटरी। ठीक है, लॉटरी प्रणाली जो होगी इसमें क्या होता है, इसमें सभी के समान या अवसर होते हैं कि किसी ना किसी का नाम आ सकता है। तो लॉटरी जो होगा ये यादृच्छिक निदर्शन या फिर सैम्पलिंग जिसे बोलते हैं, रैंडम सैम्पलिंग में चुने जाने की संभावना होती है। इसका सबसे उदाहरण क्या होगा? लॉटरी होगा।
आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन एक शोध प्रारूप नहीं है? ऑप्शन ए विवेचनात्मक, ऑप्शन बी अन्वेषणात्मक, ऑप्शन सी प्रयोगात्मक या ऑप्शन डी अनुभवात्मक। तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन डी अनुभवात्मक। ठीक है, ये शोध का प्रारूप नहीं है, जबकि शोध के चार प्रारूप होते हैं जिसमें विवेचनात्मक या वर्णात्मक बोल सकते हैं, अन-, अन्वेषणात्मक बोल सकते हैं और प्रयोगात्मक, और चौथा रहेगा निदानात्मक। ठीक है, चौथा क्या रहेगा? निदानात्मक। तो एक, दो, तीन और चार ये शोध प्रारूप होते हैं, जबकि अनुभवात्मक शोध प्रारूप नहीं है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नांकित में से कौन एक वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता नहीं है? ऑप्शन एक सामान्यता, ऑप्शन बी वैश्विकता, ऑप्शन सी निश्चयात्मकता या ऑप्शन डी नैतिकता। तो कौन जो कि वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता नहीं है? तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन डी नैतिकता। ये जो है ये वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता नहीं है, जबकि सामान्यता, वैश्विकता, निश्चयात्मकता, ठीक है, वस्तुनिष्ठता, सत्यापनशीलता और पूर्व कथनीयता, ये सब चीज़ें वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता होती हैं। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसने मेथड इन सोशल रिसर्च पुस्तक लिखी है? Option A George Lundberg, option B W J Goode and P F Hart, option C P V Young या ऑप्शन डी कार्ल पियर्सन एवं एस सुलर्स। तो यहाँ पे आंसर रहेगा option B W J Goode और पी वी हॉट ने जो कि मेथड इन सोशल रिसर्च पुस्तक लिखी है। ठीक है, मेथड इन सोशल रिसर्च पुस्तक किसकी है? W J Goode and P F Hart की है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दो गणनात्मक चरों के परस्पर संबंध को ज्ञात करने हेतु कौन सा गुणात्मक प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए साहचर्य गुणांक, ऑप्शन बी सह गुणांक, ऑप्शन सी ए और बी दोनों या ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे गणनात्मक चरों की बात की जा रही है, तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों, मतलब साहचर्य गुणांक और सह गुणांक दोनों में किस किन चरों का प्रयोग किया जाता है? गणनात्मक चर या परिमाणात्मक या फिर मात्रात्मक चर, इन्हें तीन नामों से जाना जाता है, गणनात्मक बोलिए, परिमाणात्मक बोलिए या मात्रात्मक बोलिए। इन चरों का प्रयोग किसमें किया जाता है? साहचर्य गुणांक या सह गुणांक दोनों में किया जाता है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सामाजिक अनुसंधान में सर्वप्रथम सर्वेक्षण विधि का प्रयोग किससे किसने किया माना जाता है? Option A Karl Moser, option B Charles Booth, option C W J Goode या option D P F Lazarsfeld ने। तो सर्वेक्षण विधि का पूछा जा रहा है, सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी चार्ल्स बूथ ने सबसे पहले सामाजिक अनुसंधान में सर्वेक्षण विधि का प्रयोग किया था।
आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। माध्यिका की गणना करने का सूत्र चिन्हित कीजिए। देखिए ऑप्शन ए, बी, सी और डी, इन सब में आपके, अ, सूत्र दिए गए हैं। तो यहाँ पे बताइए कि माध्यिका की गणना करने का कौन सा सूत्र सही है। तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन सी, माध्यिका का सूत्र, अ, कौन सा होगा, एन प्लस वन बटे टू जो रहेगा, ये सूत्र आपका माध्यिका ज्ञात करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो इसे याद कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आया हुआ है। एंड फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारे द्वारा लाए हुए क्वेश्चन समझ में आए होंगे और हम आप लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं बहुत कुछ, वो बाकी आप हमारे जो पिछले वीडियोज़ हैं उनको आप देख सकते हैं, उनमें समझ सकते हैं। और इस समय जो कि बहुत कम समय बचा है तो हम आप तो हम आपको ऐसे ही क्वेश्चंस और उत्तर बस बताने की कोशिश कर रहे हैं, ज़्यादा कुछ समझा नहीं रहे हैं, ठीक है। तो इस आधार पे आप ये मत सोचिएगा कि बहुत सारी चीज़ें नहीं हम बता रहे हैं और बताना चाहते हैं, लेकिन टाइम कम है जो कि और बहुत कुछ पढ़ना है आपको, इसलिए हम नहीं बता पा रहे हैं। और आगे आप हमारे चैनल को ऐसे ही, अ, सपोर्ट करते रहिए और हम आपको यूजीसी नेट की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से और एकदम फुल कंटेंट के द्वारा पढ़ाएंगे। तो थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट बना के रखिए। और GIC के लिए भी हम जो क्वेश्चंस दे रहे हैं ये सारे क्वेश्चन पूछे हुए क्वेश्चंस हैं। And thank you for watching my channel.